अगर किसी व्यक्ति को बार बार यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी पेशाब नली का अगर संक्रमण होता है, आपको Cystitis यानी पेशाब की थैली में सूजन आ जाती है, पेशाब की नली में सूजन आ जाती है और इस समस्या की वजह से कई बार आपकी पेशाब की नली सिकुड़ने लग जाती है, यानी जिसको हम बोलते हैं Urethral Stricture. ये समस्याएं बार बार अगर आपको हो रही है तो आपका ध्यान जाता है कि ये समस्या हमारे साथ क्यों बनी हुई है। काफ़ी सारी दवाइयाँ लेते हैं उसके बावजूद भी ठीक नहीं हो पाती है। तो उसके कारण को पहचानना बहुत ज़रूरी है कि क्या कारण है इसका। तो उसके कारण की बात करेंगे, लास्ट में हम आपको बताएंगे होम्योपैथी की मेडिसिन इसके कोज को कैसे रूट आउट कर सकती है, यानी कि जड़ से कैसे ख़त्म कर सकती है, इसी की जानकारी देंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। मैं हूं डॉक्टर रामदेव मौर्य, जोधपुर राजस्थान इंडिया से एक होम्योपैथी कंसल्टेंट और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पारस होम्योपैथी में। फ्रेंड्स, आपको UTI की समस्या बार बार हो रही है, आपको Cystitis की समस्या बार बार हो रही है, आप काफ़ी लंबे समय से पेशाब की नली की सिकुड़न से परेशान हैं, तो आपके लिए लाजमी है कि आप एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करते हैं, काफ़ी सारी दवाएं लेते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये कंडीशन कंट्रोल नहीं हो पाती है। काफ़ी बार एंटीबायोटिक लेते हैं, कुछ समय के लिए राहत मिलती है, फिर वापस यही स्थिति बन जाती है, यानी कि जो कारण है आपका सही तरीके से पता नहीं चल पाता है। तब आप यूरिन की जांच करवाते हैं, कई बार यूरिन कल्चर करवाते हैं, तो उसके अंदर सबसे मुख्य कारण पकड़ में आता है। 80 टू 90% जो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होते हैं वो दोस्तों होते हैं एक बैक्टीरिया जिसका नाम है इस्चेरिचिया कोलाई, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं E. Coli. तो E. Coli ये बैक्टीरिया इतना खतरनाक है कि आपकी जो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से कब जाके आपकी Urethral Stricture यानी पेशाब नली में सिकुड़न पैदा कर दे, या कई बार कुछ एक्यूट कंडीशन भी पैदा कर देता है, आपके यूरिन को इवन अचानक से स्टॉप भी कर सकता है। तो ये जो इस्चेरिचिया कोलाई या E. Coli जो बैक्टीरिया है फ्रेंड्स, हमारी आंतों के अंदर लोअर इंटेस्टाइन में ज़्यादातर पाया जाता है और ये हमारे लिए हेल्पफुल होता है। लेकिन कुछ कंडीशन के अंदर पैथोजेनिक बन जाता है। पैथोजेनिक का मतलब होता है कि ये डिजीज पैदा करने लग जाता है। इसके अलग अलग स्ट्रेन होते हैं, तो कुछ ऐसे स्ट्रेन भी हमारे बॉडी के अंदर हो जाते हैं जिसकी वजह से हमें बीमारी पैदा होने लग जाती है। वो हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट को अगर इन्फेक्ट कर जाते हैं तो वहाँ पर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन पैदा करते हैं, जिसको हम बोलते हैं UTI. वो UTI के जो सिम्टम्स आते हैं, जैसे फ्रेंड्स आपके पेशाब में जलन होना, बार बार आपको पेशाब लगना, पेशाब के बाद में आपके यूरिनरी ट्रैक्ट के अंदर दर्द का एहसास होना, या फिर आपका यूरिन है क्लाउडी आने लग जाता है, गदला गदला आने लग जाता है, जिसके अंदर कई बार रेड सेल्स भी देखने को मिल सकती हैं। तो ये सिचुएशन अगर आपके साथ बार बार बन रही है तो उसके अंदर एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल भी कई बार फ़ायदा नहीं दे पाता है। तो फ्रेंड्स, ये जो बैक्टीरिया है कई बार कुछ ऐसे सिम्टम्स आपको पेशेंट के अंदर नज़र भी नहीं आते, उसके बावजूद भी आपकी यूरिन में दिक्कत होती रहती है। तो ये कुछ बार साइलेंट अटैक करता है, वो अचानक से आपकी यूरिनरी ट्रैक्ट के अंदर इन्फेक्ट करके दिक्कत पैदा करता है। और जो प्रैक्टिकली मैंने देखा है कि जो Urethral Stricture के केसेज होते हैं, पेशाब नली सिकुड़न के जो केसेज होते हैं, उनके बैक कोज के अंदर यही होता है कि इस्चेरिचिया कोलाई उनके कहीं ना कहीं यूरिन कल्चर के अंदर रहा होता है या हिस्ट्री रही होती है। तो ये क्या करता है, बार बार आपकी नली को संक्रमित संक्रमित करता है और वहाँ पर घाव पैदा करता है, अल्सर बना देता है। वो अल्सर जैसे ठीक होते हैं फिर वापस अल्सर बनाता है। तो इसके अंदर आपको ध्यान रखने वाली सबसे मोटी बात है कि इसको ट्रीट कैसे किया जाए।
आप एंटीबायोटिक ले चुके होते हैं, उसके बावजूद भी ये रिजल्ट शून्य रहता है। तो वहाँ सबसे मुख्य ध्यान रखने वाली बात है, ज़्यादा से ज़्यादा वाटर इंटेक करें, पानी ज़्यादा पीजिए। किसी भी तरीके की यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में अगर आप कोई भी दवा ले रहे हैं तो उसमें अगर अच्छा पानी पियेंगे तो कोई भी बैक्टीरिया अगर आपके यूरिनरी ट्रैक्ट के अंदर डेवलप होने की कोशिश कर रहा है, कॉलोनी बनाने की कोशिश कर रहा है, तो वो वहाँ से वॉश आउट हो जाता है। तो आप इस चीज़ से बच सकते हैं। सेकेंड बात करेंगे कि लाइन ऑफ ट्रीटमेंट, आप काफ़ी सारी दवाएं लेने के बाद रिजल्ट नहीं आया तो आप होम्योपैथी की तरफ स्विच कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो होम्योपैथी की मेडिसिन ऐसी बताऊंगा जो काफ़ी अच्छा रिजल्ट्स देती है। काफ़ी सारे केसेज के अंदर जहां पर E. Coli आपका पॉजिटिव आता है, धीरे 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 ये समस्या ठीक भी सिम्टोमेटिकली भी ठीक होती है। आप यूरिन कल्चर करके देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको नेगेटिव रिजल्ट ही मिलेंगे। अब बात करते हैं ऐसी कौन सी होम्योपैथी के अंदर मेडिसिन होती है जो आसानी से आप यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे टॉप लीडिंग मेडिसिन में आती है दोस्तों कोलीबेसिलिनम। कोलीबेसिलिनम एक ऐसी मेडिसिन है जो एस्चेरिचिया कोलाई के लिए मेडिसिन यूज की जाती है। बहुत अच्छे एक्सीलेंट रिजल्ट्स होते हैं, जहां पर आपको यूरिन के अंदर बार बार जलन की समस्या होना, Cystitis पैदा कर देता है, Urethritis पैदा हो जाती है, या इवन कुछ कंडीशन के अंदर स्ट्रक्चर पैदा होता है तो वो भी स्ट्रक्चर की कंडीशन भी आपकी बढ़ती जाती है, तो वहाँ कोलीबेसिलिनम का यूज़ आप कर सकते हैं। इसकी थर्टी पावर को पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकेंड टॉप लीडिंग मेडिसिन की जो चर्चा करने जा रहा हूँ वो दोस्तों युवावर्षी। युवावर्षी के केसेस ऐसे होते हैं जो E. Coli की वजह से क्या होता है, बार बार यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होगा तो क्या होगा, आपकी जो पेशाब की थैली उसमें सूजन आ जाएगी, जिसको हम बोलते हैं Cystitis. पेशाब की नली के अंदर सूजन आएगी जिसको बोलते हैं Urethritis. तो ये दोनों ही कंडीशन के अंदर बेनिफिशियल मेडिसिन है। इसकी दस से पंद्रह बूंद आप आधा कप पानी में दिन में तीन से चार बार इस्तेमाल कीजिएगा। दिन में तीन से चार बार आप लगातार करेंगे, डेढ़ से दो महीने या तीन महीने तक यूज करेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इसके अलावा भी आपको जैसे आप डायबिटिक पेशेंट हैं या आपको हाइपरटेंशन की समस्या है, कोई अदर गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है आपको, या अदर प्रॉब्लम के साथ में प्रॉब्लम्स होती हैं, तो आप अपने डॉक्टर से परामर्श करके ट्रीटमेंट ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं हमारे से परामर्श करना तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेकर कंसल्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये E. Coli से संबंधित जानकारी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं कर पाए तो सब्सक्राइब करना नहीं भूले। मिलते हैं नई जानकारी और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।